हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है समय लेखन। संस्कृत में समय को देखना और उसको लिखना। ठीक है, जैसे हमारी घड़ी चलती है और हमें समय बताना होता है तो संस्कृत में हम उसे कैसे बताएंगे? तो इसके लिए सबसे पहले हमारे पास घड़ी में बारह तक गिनतियां होती हैं। ठीक है, तो बारह तक हमें संस्कृत में गिनती आनी चाहिए। तो जैसे एक को हम बोलते हैं एक या एकम या एक, एकः, द्वि, त्रय, चतुर्थ या चत्वारः। ठीक है, चत्वारः के साथ फिर है पंचः, षष्ठः, इसको षड भी बोल सकते हैं। ठीक है, सप्तः, अष्टः, नवः या नवम और दशम या दस। ठीक है, ये हमारी गिनती है संस्कृत में। दश के बाद एकादश ग्यारह और द्वादश बारह। ठीक है, ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया, ये फाइव, ये six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. बारह हमारी गिनती होती है किसी भी घड़ी में। ठीक है, और बारह तक गिनती होती है और बारह तक हमने संस्कृत में गिनती लिख लीजिए। ठीक है, अब हम एक्सरसाइज चालू करते हैं। सबसे पहले हम यह देखेंगे कि अगर हमारे सामने इस तरह से लिखा हुआ है आठ बजे, तो बजे को हम संस्कृत में क्या बोलते हैं? बजे को हम संस्कृत में बोलते हैं वादनम। संस्कृत में बजे को बोलते हैं वादनम। ठीक है, आठ बजे यानी अष्टवादनम। आठ को हमने क्या लिखा है? अष्ट, तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा अष्टवादनम। ठीक है, बजे को वादनम बोलते हैं और आगे जो संख्या आएगी उसको संस्कृत में लिखना है, जो गिनती है उसके हिसाब से हमें संस्कृत में उसे लिखना है। अब देखिए चार फॉर्म होती है। ठीक है, मैं आपके सामने चार, बारह बजते हैं, ट्वेल्व फिफ्टीन होते हैं, ट्वेल्व थर्टी होते हैं, ट्वेल्व फोर्टी फाइव होते हैं और फिर एक बजता है। ये हमारा सीरीज रहती है, एक पे चालू करें दो पे, वो सेम है। ठीक है, फिफ्टीन, थर्टी, फोर्टी फाइव और वन, ठीक है, जीरो जीरो यानी। तो हमें उनके बारे में कैसे पता लगेगा, तो मैं आपको एक बार बता, बता देती हूँ। जैसे हमें लिखा हुआ है बारह बजे। बारह बजे को हम लिखेंगे द्वादश वादनम। बजे है तो हम क्या लिखेंगे? बादनम। आ गया सबको समझ में? ट्वेल्व फिफ्टीन ट्वेल्व फिफ्टीन को क्या लिखेंगे? सपाद। आगे शब्द जुड़ जाएगा सपाद। द्वादश वादनम, यानी फिफ्टीन को सपाद बोलते हैं। आ गया समझ में? फिर आया ट्वेल्व थर्टी, साढ़े बारह बजे हैं तो सार्ध द्वादश वादनम। यहाँ पे बीच का टाइम हो रहा है, आधा हो रहा है, थर्टी मिनट्स हो रहा है, सार्ध यानी आधा, ठीक है। फिर आया ट्वेल्व फोर्टी फाइव। अब हमें अगर इसको हम इसको देखते हैं कि ट्वेल्व फोर्टी फाइव यानी हम बोलते हैं ना एक बजने में पंद्रह मिनट कम है, तो हम इसको क्या बोलेंगे? पादोन कम, एक कम या पंद्रह मिनट कम, पादोन। अब कितने बजने वाले हैं? एक बजने वाले, एक बजने में पंद्रह मिनट बाकी है, तो यहाँ हम बारह ना लिख करके क्या लिखेंगे? एक वादनम। पादोन यानी पंद्रह मिनट बाकी है, किसमें? एक बजने में। आगे वाली संख्या लिखेंगे। इसको अगर हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे तो हम बोलेंगे एक बजने में पंद्रह मिनट बाकी है, तो पादोन एक वादनम। आया समझ में सभी को? तो इस तरह से हमारी ये चार फॉर्म होती हैं। बारह बजे को द्वादश वादनम, इसकी जगह कुछ भी हो सकता है, एक दो तीन चार, ठीक है। गिनती मैंने आपके सामने लिखी दी है। ट्वेल्व फिफ्टीन सपाद द्वादश वादनम, ट्वेल्व थर्टी आधा है इसलिए सार्ध द्वादश वादनम, और ट्वेल्व फोर्टी फाइव एक बजने में फिफ्टीन मिनट्स बाकी हैं यानी पादोन एक वादनम। समझ में आया सभी को? ये हमारा हो गया कंप्लीट। अब हम कुछ अच्छा एक चीज और बताना चाहूंगी, ये तो हमने एक यूजुअली फॉर्म में लिखा कि बारह बजे है, चार बजे है। अगर यही चीज सेंटेंस में प्रयोग हो रही है कि मैं चार बजे बाजार जाऊंगा, सेंटेंस में अगर कोई चीज यूज हो रही है, कोई समय लेखन यूज हो रहा है, तो वहां बारह बजे को हम द्वादश वादनम नहीं लिखेंगे, यहाँ वादनम की जगह वादने हो जाएगा।
यहाँ वाक्य में पीछे वादने हो जाएगा, वादनम की जगह वादने, द्वादश वादने, सेंटेंस में वादने आएगा। और अगर ऑफिशियली जैसे अब आपसे नॉर्मल पूछा जा रहा है 8:45, तो यहाँ आएगा वादनम। और अगर सेंटेंस में प्रयोग हो रहा है, इसके नीचे जो क्वेश्चन है तो वहां आएगा वादने। ये चीज आपको ध्यान देने की है, ठीक है। तो अब हम फर्स्ट क्वेश्चन एक एक्सरसाइज के थ्रू देख लेते हैं। अप्लाई करना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो चारों फॉर्म को हम अप्लाई कर रहे हैं। सबसे पहला है हमारे एक्सरसाइज वन में, पार्ट वन में सब्जेक्टिव क्वेश्चन के हिसाब से अधोलिखित समय हम संस्कृत, नीचे लिखे हुए समय को संस्कृत में लिखिए। Eight forty five, eight forty five, eight forty five, मैंने आपको बताया था कि 45 यानी 9 बजने में 15 मिनट बाकी है। तो सबसे पहले आएगा पादोन, ठीक है। अब यहाँ 8 की जगह क्या आएगा? 9, क्योंकि 9 बजने में है तो नव वादनम। आया समझ में? ढाई, मैंने बताया 30 में क्या होता है? सार्ध, तो सार्ध, सार्ध द्विवादनम। 145, वही 2 बजने में 15 मिनट बाकी है, पादोन द्विवादनम, पादोन द्विवादनम। 1145, पादोन, 12 बजने 15 मिनट है तो द्वादश वादनम। 1045, पादोन एकादश वादनम। 845, ये रिपीट हो रहा है 845, देख लेते हैं हम। पादोन नववादनम, नववादनम, ठीक है। 9 बजे नववादनम। ढाई बजे सार्ध द्विवादनम। साढ़े तीन, अ, साढ़े तीन है तो सार्ध द्विवादनम। इस तरह से हम इसको भरेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब जैसे मैंने आपको बोला था कि अगर कोई क्वेश्चन सेंटेंस में प्रयोग हो रहा है हमारा समय लेखन, तो वहां वादने, वादनम की जगह वादने आएगा। ऐसे लिखा हुआ है संस्कृत समय लिखित्वा, समय लिख करके रिक्त स्थान को पूरा कीजिए। अहम आ, आठ बजे विद्यालयम गच्छामि, आठ बजे को बोलेंगे अष्टवादने, सेंटेंस में वादने हो जाएगा। सोहन मोहन च सायं, शाम को छह बजे खेलते हैं। षडवादनम या षटवादनम, सॉरी वादने, षडवादने। लाजवंती प्रातः फोर फोर्टी फाइव, पादोन, पादोन पंच, पांच बजने में पंद्रह मिनट बाकी है तो पंचवादने। रमा ट्वेल्व फिफ्टीन पुष्पम आने थी, पुष्पों को लेके आती है तो आएगा सपाद द्विवादने। छात्रा ढाई बजे गृहम वापस लौटती है घर से तो सार्ध द्विवादनम। इदानीम इस समय जातम जातो बारह बजे बज गए हैं या बारह बजे आते हैं तो बारह बजे को बोलेंगे द्वादश वादने, बारह बजे। इस तरह से सेंटेंस में वादने होता है और, और वैसे इंडिविजुअली पूछा जाए तो वादनम होता है, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं आपके सिलेबस में। नेक्स्ट है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देख लेते हैं। विकल्प, उचित विकल्प चुन करके उत्तर लिखिए, ठीक है। बालिका हिंदी पढ़ती, बालक बालिका हिंदी पढ़ती है तो सेंटेंस में तो वादने आएगा, तो एक वाद, वादने, एक वाद, एक वादे, वादने आएगा क्योंकि वादनम तो नहीं आ सकता सेंटेंस में। इदानिम द्विवादने, त्वम आपणम गच्छसि त्रिवादने, त्रिवादने। घटिकायाम अभवत, घटिका में घड़ी में हो गया है। चतुर्वादने, चार बज गए हैं, चार बज गए चतुर्वादने। इस तरह से हमने कुछ क्वेश्चंस एक्सरसाइज सॉल्व करी तो आपको आइडिया लगा होगा। एक बार दोबारा से रिपीट कर देती हूँ। अगर हमसे पूछा गया है कि तीन बज गए हैं तो त्रिवादनम, अगर हमसे पूछा जाए सवा तीन बज गए हैं तो सपाद पा-, अ, त्रिवादनम, ठीक है। इसके लिए हमें बारह तक संख्यावाची याद होना चाहिए, ठीक है। अगर साढ़े तीन बज गए हैं तो सार्ध त्रिवादनम, थ्री फोर्टी फाइव हो गए हैं, ए-, चार बजने में पंद्रह मिनट कम है तो पादोन चतुर्वादनम, चार बजे फोर्टी फाइव तो पादों चतुर्वादनम। अगर यही चीज सेंटेंस में प्रयोग होती है तो वादनम की जगह हम वादने का प्रयोग करते हैं। बस इतना सा डिफरेंस है। आपको चार टर्म याद करनी है और आपको देखना है कि सेंटेंस में वादने हो और विदाउट सेंटेंस वादनम हो। इसके अलावा और कुछ नहीं है। आपको संख्यावाची ट्वेल्थ तक याद करनी है क्योंकि हमारी गिनती में इतनी संख्याएं रहती हैं ट्वेल्थ तक ही, तो हमें वो याद करना जरूरी है। ठीक है, तो आशा करती हूँ आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.